Hello everyone, welcome back to my channel. तो आज हम सीखने वाले हैं कि 3dsmax में FloorGenerator कैसे यूज़ करते हैं और उसका क्या यूज़ होता है और उसके बेनिफिट्स क्या-क्या हैं। तो FloorGenerator, जैसे कि आपको नाम से ही पता चल रहा है कि एक फ्लोर जनरेट करने के लिए एक प्लगइन है जो 3dsmax में हम यूज़ करते हैं फॉर इंटीरियर आर्किटेक्चर या एक्सटीरियर में कहीं कहीं पर हम फ्लोर बनाने के लिए उसको यूज़ कर सकते हैं। तो FloorGenerator एक प्लगइन है जो कि फ्री है। तो आप मोजिला फायरफॉक्स या गूगल क्रोम किसी पे भी जाके अगर यहाँ पे यहाँ पे FloorGenerator टाइप करेंगे तो आपको ये मिल जाएगा। जो पहला लिंक है सी जी सोर्स का, उसको खोलिएगा और आप यहाँ से फ्री वर्जन डाउनलोड कर सकते हैं, और अगर आप पे करते हैं तो आप इसका प्रोफेशनल वर्जन भी डाउनलोड कर सकते हैं। या फिर आप मेरी वीडियो को देखिए जो मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, या मेरे चैनल पे चेक कीजिएगा FloorGenerator के नाम से, तो आपको एक वीडियो मिलेगी जिसमें मैंने बताया है कि FloorGenerator कैसे इंस्टॉल किया जा सकता है। तो इसमें पांच अलग-अलग तरह के फ्लोर होते हैं, तो हम सभी अभी जनरेट करना सीखेंगे, क्या-क्या प्रोसेस है, क्या मेथड है, उसको कंट्रोल कैसे करते हैं, उसकी सारी सेटिंग्स को अभी समझते हैं। अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे वेबसाइट पे भी आपको यूज़ करना बताया हुआ है, फिर भी आसान तरीके में मैं बताता हूँ। तो सबसे पहले मैं 3dsmax ओपन करता हूँ। यूनिट सेटअप मैं आपको आप मेरा चेक करवा देता हूँ। कस्टमाइज़ में जाके यूनिट सेटअप, यहाँ पे मैट्रिक्स में मिलीमीटर है, डिस्प्ले यूनिट में, सिस्टम इनपुट यूनिट्स में मैंने इंचेस ले रखा है। तो FloorGenerator या तो फिर प्लेन के ऊपर काम करेगा, तो मैं इस प्लेन को 10 फीट बाय 10 फीट का ले लेता हूँ, या तो फिर रेक्टेंगल पे काम करेगा, या तो फिर किसी रैंडम लाइन शेप पे काम करेगा। इस तरह से हमने तीन शेप्स यहाँ पे बनाए, तीनों में हम FloorGenerator अप्लाई करने वाले हैं। तो अगर आप इसको देखेंगे, यहाँ से हम मॉडिफाई टैब पे जाएंगे, मॉडिफाई लिस्ट में हम टाइप करेंगे FloorGenerator, तो आपको यहाँ पे देखिएगा कि सबसे ऊपर यहाँ पे FloorGenerator आ चुका है। मैं क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे एक लाइन दिखेगी, प्लस एक कठिन सा, एक खतरनाक सा पैनल दिखेगा। तो इससे घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है, हम अभी समझते हैं इसको कैसे। सबसे पहले हम सबसे शुरू से स्टार्ट करते हैं फ्लोर पैटर्न। फ्लोर पैटर्न में स्टैंडर्ड, हेरिंगबोन, शेवरॉन, ये पांच आपको दिखते हैं। तो इसमें से हम सबसे पहले इसकी यूनिट सेट करते हैं। तो हम जनरल हमारा प्लैंक का साइज़ ले लेते हैं हज़ार एम एम बाय सौ एम एम। तो अभी आप देख सकते हैं कि आपके प्लैंक्स जनरेट हो चुके हैं। मैं बाकी चीज़ें भी चेक करवा देता हूँ। ये आपका हेरिंगबोन है, ये शेवरॉन है, ये बास्केट है और ये आपका हेक्सागन है। हेक्सागन की मैं थोड़ी कम करके दिखा देता हूँ।
ये देखिए, तो अभी हम स्टार्टिंग से स्टैंडर्ड से पैरामीटर समझना स्टार्ट करते हैं। तो ये जो मैक्सिमम लेंथ है थाउजेंड, ये है इसकी हॉरिजॉन्टल लेंथ जो आपको दिख रही है। अगर मैं इसको बढ़ाऊंगा तो आप देख सकते हैं प्लैंक्स लंबे हो रहे हैं। फिर इसको हम छोड़ते हैं अभी मिनिमम लेंथ और स्प्रेड को। मैक्सिमम विड्थ की बात करते हैं तो आपको जिसकी विड्थ दिख रही है आप देख सकते हैं मैं विड्थ बढ़ा रहा हूँ तो अब इसकी विड्थ बढ़ रही है। तो मैं इसको वापस से हंड्रेड कर देता हूँ। अभी मिनिमम क्या लिखा हुआ है वो मैं बताता हूँ। आप यहाँ से पिन हटाएंगे, जो ये एल लिखा हुआ है इसको पिन अनलॉक करेंगे तो आपकी मैक्सिमम लेंथ सपोज आपने डाली है बारह सौ एम एम और मिनिमम लेंथ आपने डाली है आठ सौ एम एम, तो आपके जो प्लैंक हैं वो दो साइज़ के हो गए। एक बारह सौ एम एम लेंथ का प्लैंक होएगा, सपोज़ आप अगर इस प्लैंक को देखेंगे तो ये बारह सौ एम एम का लंबा ज़्यादा है और ये आठ सौ एम एम का आपको कम कम दिखेगा थोड़ा, तो इसमें बीच में वेरिएशन काफ़ी ज़्यादा रहेंगे। सिमिलरली आप विड्थ में भी वेरिएशन ला सकते हैं, लेकिन विड्थ में कभी वेरिएशन होता नहीं है प्लैंक्स के, होता लेंथ में भी नहीं है, बट जस्ट इन केस अगर आपको ज़्यादा वेरिएशन देने का मन है तो आप दे सकते हैं। इसके बाद बात आती है हमारी ग्राउटिंग की। तो ग्राउटिंग मैं आपको आखिरी में बताऊंगा बिल्कुल, जिसके उसके पहले मैं आपको एक्सट्रूड और बेवल एक्सप्लेन करना चाहूँगा। तो एक्सट्रूड होता है जितना हमारा ये बाहर निकल के आ रहा है, ये जो आप देख सकते हैं नीचे से हाइट ग्राउंड से, ये वाली, ये वाली, और जो बेवल है ये यहाँ पे आपको कितना अंदर जा रहा है ये है। तो ये रियलिटी में बहुत कम होता है, कुछ ऐसा बहुत पतले आते हैं हमारे जो प्लैंक्स आते हैं, हम जो थ्री डी में दिखाते हैं वो भी बिल्कुल कम दिखाते हैं ताकि हमारी हाइट ना बढ़े उसकी वजह से। अब ग्राउटिंग की बात आई तो आपकी बीच की स्पेस ख़त्म करने के लिए मैं इसको ज़ीरो कर देता हूँ, तो आप देख सकते हैं कि बीच की स्पेस ख़त्म हो गई है। ग्राउट लेंथ अगर मैं बढ़ाता हूँ तो ये देख सकते हैं कि आप ये ग्राउट लेंथ बढ़ रही है और मेरे को जितना बढ़ाना है मैं उतना बढ़ा सकता हूँ इसको और कम कर सकता हूँ। पॉइंट फाइव एम एम के आसपास आप दे सकते हैं अगर आपको अच्छे रिजल्ट चाहिए तो। इसके बाद वापस हम बात करते हैं वेरिएशन पर बोर्ड की। अब वेरिएशन पर बोर्ड में मैं सजेस्ट करता हूँ कि आप ज़्यादा कुछ मत कीजिए, क्योंकि कभी भी रियल लाइफ सिचुएशन में वेरिएशन पर बोर्ड नहीं आते हैं। हम जो इंटीरियर्स बनाते हैं उसमें हम चाहते हैं कि हमारा काम परफेक्शन से हो बिल्कुल, और उस परफेक्शन के साथ अगर मैं आपको एग्जांपल दूं, जैसे यहाँ पे टिल्ट की हम बात करें तो ये टिल्ट हमने दे दिया सपोज़, तो अगर आप किसी पुराने से घर में देखेंगे तो उसमें आपको हाँ वुडन प्लैंक्स में ऐसा टिल्ट दिखेगा, लेकिन रियल लाइफ में हम नहीं चाहेंगे कि हमारे घर में वो टिल्ट हो। तो ये बोर्ड आपको यूज़ नहीं करने को मैं सजेस्ट करूँगा। अगर आप गेम डिज़ाइन वगैरह में जाते हैं तो ऑब्वियसली इसको यूज़ कीजिए, ये आपको बहुत अच्छा रिजल्ट्स देने का प्रॉमिस करता हूँ मैं इससे कि बहुत अच्छा रिजल्ट्स आपके इससे जनरेट होंगे।
इसके बाद बात करते हैं हम जनरल। तो इसी को अगर हम एक मल्टीप्लायर से मल्टीप्लाई कर दें तो ये सारे डायरेक्शंस आपके यहाँ पे मिलेंगे जो कि जनरल में लिखा हुआ है। हंड्रेड को अपन अपन ने वन वन फिफ्टी कर दिया तो आप देख सकते हैं प्लैंक का ओवरऑल साइज़ बढ़ गया है। ज़ीरो कर दूंगा तो देख सकते हैं प्लैंक का ओवरऑल साइज़ ख़त्म हो चुका है बिल्कुल। अगर आप इसको ज़ीरो कर देंगे तो आपकी फ़ाइल इस तरह से अटक सकती है, तो आपको ये चीज़ नहीं करना है, आपको ध्यान रखना है। इसके बाद आपका फ़ाइल ख़त्म हो जाएगा, ख़राब हो जाएगा और आपको 3dsmax वापस से स्टार्ट करना पड़ेगा। इसके बाद हम बात करते हैं, यहाँ पर हमने एक ऑप्शन मिस कर दिया है जो है ऑफसेट का। अगर मैं इसको बंद कर देता हूँ मिनिमम एंड मैक्सिमम लेंथ, तो आप देखेंगे कि यहाँ पे एक फ़्लो दिख रहा है जो कि कभी अच्छा, बहुत अच्छा नहीं दिखता है। तो हमें इसको तोड़ने के लिए यहाँ पे मिनिमम ऑफसेट हम दे सकते हैं ट्वेंटी परसेंट, इसको अनलॉक करके मैक्सिमम ऑफसेट दे सकते हैं चालीस परसेंट। तो सपोज देखिए आपका ये जो फ्लो है ब्रेक हो गया है। मिनिमम ऑफसेट हम कम कर देंगे तो ये फ्लो और ज़्यादा रैंडमाइज हो जाएगा। मतलब जितना ज़्यादा आप इस मिनिमम मैक्सिमम के बीच में डिफरेंस रखेंगे उतना ही ज़्यादा यहाँ पे आपको चेंजेस दिखेंगे। फिर बात आती है डायरेक्शन की। जनरल में बात आती है हमारी डायरेक्शन की। इसको कभी भी ज़ीरो नहीं करना है, नहीं तो आपकी फ़ाइल बंद हो जाती है, जैसे अभी मेरी हो गई थी। तो इसको कभी भी ज़ीरो मत करिएगा स्केल को जनरल में। डायरेक्शन में हम स्केल डायरेक्शन को हम घुमाएंगे तो आप देख सकते हैं मेरा पूरा जो बोर्ड है, जो प्लैंक बोर्ड है, वो घूम रहा है, रोटेट हो रहा है। तो जनरल ये हो गया। ऑफसेट हम यहाँ पे प्रोवाइड कर सकते हैं, अगर हमें कहीं पे कोई सीम छुपानी है या कोई बढ़ानी है तो हम यहाँ से ऑफसेट प्रोवाइड कर सकते हैं। फिर जो बाकी की बात आती है, ये आपका यूवी सेटिंग्स हो गई टेक्सचर के लिए। अगर आप टेक्सचर करते हैं, यूवी उसका करते हैं, तो ये टेक्सचरिंग के काम आता है। मैक्स बोर्ड ये वार्निंग से कितनी वार्निंग आएगी, टेन थाउजेंड से बढ़ाने से आपको वार्निंग देगा कि आपका जो सिस्टम है वो अब हो सकता है कि क्रैश कर जाए, सॉफ्टवेयर क्रैश कर जाए। अपडेट से आपका ये होता है कि आपने यहाँ पे कुछ चेंजेस किए तो ये अपडेट आप यहाँ से मैनुअली अपडेट करना पड़ेगा आपको, या फिर ऑटोमेटिक अपडेट होता जाएगा। फॉर एग्जांपल मैंने यहाँ से मैनुअल करके इसको फोर्टीन हंड्रेड किया है तो आप देख सकते हैं कि अब यहाँ पे चेंज नहीं हुआ है, लेकिन जैसे ही मैं अपडेट पे क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे चेंज हो जाएगा। और अगर मैं ऑलवेज पे जाता हूँ तो यहाँ पे बारह सौ करता हूँ जैसे मैं, तो यहाँ पे ये अपने आप ऑटोमेटिकली चेंज हो जाएगा। और इसके आप अपने प्रीसेट्स भी बना सकते हैं। अगर मैं इसको सेव कर दूँगा तो आपका यहाँ पे एक आप अपना प्रीसेट सेव कर सकते हैं। ये हो गया आपका एक तरीके से FloorGenerator कंप्लीट। तो स्टैंडर्ड में हमने सीखा सेम पैरामीटर सारे इस, आ, तरीके के FloorGenerator में आते हैं। फॉर this आप यहाँ से चेंज कर सकते हैं, आपको जो भी डायमेंशन डालना है। इसके अलावा सबसे ज़्यादा एक तो ये हेरिंगबोन यूज़ होता है जो सबसे वाइड कॉमनली यूज़ किया जाता है, और एक हमारा स्टैंडर्ड प्लैंक्स यूज़ किए जाते हैं सबसे ज़्यादा। गार्डन में हमें लगाना हो तो हम हेक्सागन भी यूज़ कर सकते हैं। सपोज़ हमने हंड्रेड एम एम साइड का हेक्सागन ले लिया। सिमिलरली हम सारे ये पूरी प्रोसेस हम रेक्टेंगल पे भी लगा सकते हैं, लाइन पर भी लगा सकते हैं। तो रेक्टेंगल पर कैसे लगेगी? आप रेक्टेंगल को सिलेक्ट करेंगे, मॉडिफाई लिस्ट में जाएंगे, FloorGenerator टाइप करेंगे और आप देख सकते हैं कि रेक्टेंगल पे भी FloorGenerator लग चुका है। इसकी भी हम देखें तो मैं इसका कलर चेंज कर देता हूँ ताकि थोड़ा ये अच्छा दिखे। आप देख सकते हैं इसको, ये देखें, सेम आप लाइन पर भी इसको अप्लाई कर सकते हैं। देख सकते हैं कि लाइन पे भी अप्लाई हो गया। अगर आपने कोई कस्टम शेप बनाया है और आपने कुछ ऐसा शेप भी बनाया है तो FloorGenerator आपका इस पर भी लग सकता है। ये देखिए आपका FloorGenerator यहाँ पे भी लगा दिया हमने। तो ये रहा आपका FloorGenerator पूरा कंप्लीट, बिल्कुल अच्छे से एक्सप्लेन किया है मैंने। अगर कोई भी और डाउट आता है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं, मैं रिप्लाई करने की जल्द से जल्द कोशिश करूँगा। अगर ज़्यादा अर्जेंट है तो आप मेरा Telegram Group या Channel ज्वाइन कर सकते हैं, वहाँ पर आप अपने डाउट डालिएगा, अपना एक छोटा सा वीडियो बना कि ये मेरे को डाउट आ रहा है और ये मुझे नहीं बन रहा है, तो मैं तुरंत वहाँ पर रिप्लाई करता हूँ हमेशा। वहाँ पे हमारे कुछ अभी अच्छे खासे मेंबर्स हो चुके हैं, हम वहाँ पे सबकी एक दूसरे की हेल्प करते हैं। बस आज की वीडियो के लिए इतना ही। अगर अच्छी लगी हो वीडियो तो लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए एंड सब्सक्राइब कीजिए मेरे Channel.